नमस्कार भाईयो मैं रविंद्र एकवार फिर आपके साथ आपके अपने यूटूब चैनल होम गार्डन पे दोस्तों और सामने है यह एक डहेलिया का पौदा है और इस पर अभी जो बड़ आ रहा है अभी फॉवरिंग नहीं हुई है और यह हाइवर्ड है इसमें डहेलिया दो तरह के आते हैं दोस्तों एक छोटी किस्प काता है और एक बड़े फूल वाला हाइवर्ड जिसे हम बोलते हैं तो यह हाइवर्ड क्वाल्टी है और मैंने इसे अपने घर पर ही ग्रो किया है सीट से तो मैं आज आपको डहेलिया के जो सीधन ग्रो करते हैं पहले मैं आपको एक बार देखा चुका हूं उनकी केर कैसे करते हैं जैसे तीस से चालिस दिन हो जाते हैं आपके छोटे छोटे जो प्लांट है रिपोर्टिंग मैंने आपको पहले बताए थी नरसरी की बैसे ही कुछ तो चलिए आज हम डहेलिया के उपर शर्चा करेंगे और जर्नली सबसे पहले वीडियो का विचार और आज की वीडियो का विच कभी नहीं छोड़ना चाहिए हम बड़ी खुसी के चक्कर में अपनी छोटी छोटी खुसियों के छणे वहने व्यर्थ जाने देते हैं सदे खुस रहे हैं और भोजन बड़ा कीमती है कभी भी ज़्यादा भोजन ना ले और अपनी थाली में तो बिलकुल ना छोड़े तो हमने सीडिंग ट्रे में डेलिया को ग्रो किया हुआ है आप देख सकते हैं और यह देखे इदार वैन वैरा कितनी अच्छी तरीके से ग्रो हो रहा है और लेकिन अब यह ग्रो होने से ज्यादा पीला पढ़ना शुरू हो जाएगा तो अब इसका यहीं उपाय है कि हम इसे सब्सक्राइब करें या तो आप गिलास में से पॉंट कर दीजिए या फिर किसी पॉर्ट में तो आज हम एक मीडियम साइज पॉर्ट में यहां से निकालकर सिफ्ट करेंगे तो चलिए तो मेरे कुछ दोस्तों के प्रैयई थी किकिए उनके जो प्लांट है ग्रो नहीं होते तो मैंने देखाए कि अगर आप स्प्राइब कर रहे हैं दोस्तों तो सबसे अच्छा है कि आप कोकोपीट कर आप योग करें यह देखे कोकोपीट में ही सभी ग्रो किए ग तो चलिए हम बात कर रहे हैं आज डहेलिया की तो मैं इस ट्रे को बाहर निकाल लेता हूं और उसके बाद हम इसे एक पॉर्ट में सिफ्ट करेंगे डहेलिया के लिए जो बात है मैं आपको बताता जाऊंगा तो आप देख सकते हैं मैं एक इस प्लास्टिक के पॉर्ट का प्योग कर रहा हूं अपने बहलिया को सिफ्ट करने के लिए और मैंने छेदों के जो ड्रैनिम बास्तार्स के लिए इसमें एक पॉलिथीन की रस्टी डाल दिया आप कोको पीट यूज कर सकते हैं नीचे या कंक पर तो हम जो मिट्टी लेंगे दोस्तों तो मैं पहले आपको बता हूं कि डहे लिया फुल सन नाइट चाने वाला पौदार किसी भी फ्लॉवर प्लांट के लिए काली मिट्टी सबसे बैस्ट होती है यह देखें काली मिट्टी से मतलब है खुब और वरक होनी चाहिए उस कुछ दोस्त पूंचते हैं क्या गोवर खाद के अलाव हम और कोई फैटला या ले सकते हैं तो बिल्कुल ले सकते हैं दोस्तों जहां तक को आप बर्मी कंपोश्ट लें या कंपोश्ट लें अगर आपके पास और गानिक या देशी खाद एलेवल नहीं है तो दोस्तों प या डी एपी यूडिया या फिर डाई या सलफेट किसी का भी कुछ दाने इनके उपर हलके हलके यहां यह आपको यह ब्रांच मुख्य ब्रांच दिख रही है इसके दूर दो से तीन इंच आप डालिए अगर आपने ज्यादा यूज किया रासा ने खादों का तो फिर आपका फ्लावर जो है वो पंद्रह दिन आपको प्रांच बहुत अच्छे दिखेंगे आपको बहुत अच्छे ग्रो कर र लिया करें अगर आप तो सहब में रहते हैं और गाहां में कोई परिशानी नहीं है गोबर खाद बड़ी आसानी से मिल जाता है दूसरा प्रशना क्या सूखा गोबर हम यूज कर सकते हैं दोस्तों विल्कुल कर सकते हैं लेकिन सूखा गोबर आप पहले उसे खोड़ लीज तो आज हम यूज कर रहे हैं यह साधान मिट्टी है और मैंने इसमें ही गोबर खाद मिलाया हुआ है अलग से यह राक में प्रयोग करूंगा राक इसलिए सही है यह कारवन का बहुत अच्छा सुरूत है और फ्लावर प्लांट के लिए कारवन बहुत ज़्यादा जरूरी है अगर आपके फूल जाते हैं तो कारवन का यूज ज्यादा से ज्यादा करें राक आपो कर सकते हैं कच्छा कोयला जो भटी में होता है लखड़ी के कच्छे को Elay को आप उपयो कर सकते हैं सीधे-सीधे पौधों में कुछ लोगों ने पूछा है तो मैं आपको बताओं लेकिन जो पत्थर वाला कोईला होता है वो तो भट्टी में यूज होने के बाद उसकी राख ही आप यूज करें और राख भी पौदे की मुख्य व्रांच से दूर रखें तो हम इस मिट्टी को अपने पौट में भह लेते हैं भहने का वही तरीका है एक सत्य हम मिट्टी की फिर गोबर खात की और फिर मिक्स और उसी बीच में हम राख का प्रियोग कह लेंगे तो चलिए मैं पौट को भह लेता हूं पौट को बहने में कोई खास परिशानी आपको नहीं आनी चाहिए और कोई भी पौट यूज कर सकते हैं आप बोचाए मिट्टी का हो प्लास्टिक का हो क्ले का हो या फिर कोई और भी मिट्टी में अगर कोई लकड़ी या फिर गास का तिनका हो तो आप उसे निकाल दीजिए एक क्वेरी थी के गोबर में सूखे घास हैं तो बिल्कुल गास निकाल दीजिए क्योंके वह कंपोस्ट नहीं हुआ है डीकंपोस्ट नहीं हुआ है डिकोड और वह अगर आपके प्लांट में चला जाएगा तो हो सकता है दुबारा ओगा आए या फिर वह उसमें दीमक भी लग सकती है तो यह हमारा पॉट लगवाद तयार हो गया है और अब हम इसमें अपने प्लांट है वह डहीलिया के लिए मिट्टी हाड होनी चाहिए हाड से मतलम मेरा होता है वह क की मतला कम होनी चाहिए उसमें और गोवर खाद की मतला कम होनी चाहिए आप खाद है फाइटलाजर है वह पौदे के ऊपर से यूज़ करें मिट्टी में डेलिया एक बड़ा प्लांट होता है जो हाइब्रिड होता है आप देखें यह काफी उचाही जाती है उसके हमें लक पौदों को ट्रे में से निकालना कोई कठिन काम नहीं लेकिन फिर भी आप चाकू से उसकी नीचे तक मिट्टी को निकालने है यह देखिए यह मैंने अपना जो है डेहलिया का प्लांट निकाल लिया इसकी आप रूट देख सकते हैं यह और इससे सीदा सीदा इस रूट से छिर्खानी नहीं करनी है कि आप इससे दबाने लगें ऐसा कुछ नहीं कहना है आपको इसे लेना है आपको और अपना जो पौट है यह पौट है जैसे और इसमें एक होल बनाईए और ऐसे उसे बस ऐसे दबा दीजिए यह हमारा प्लांट सिफ्ट हो गया तो यह पौट शुटा आईल तो आप जर्नली एक या दो प्लांटी इसमें सेट करें लेकिन मैं इसमें तीन प्लांट सेट करूँगा और मैं आपको बताओं यह जो मैंने सीड लगाएं डेलिया कि यह मिक्स कलर हैं मुझे खुद आइडिया नहीं है यह कौन से कलर का पौदा है तो चलिए हम केवाल अपने बिवेक से ही उसे लगाए देते हैं आप देखें इसकी रूट कितनी बड़ी है इस प्लांट की और इसे भी हम इसी में लगाए देते हैं और उसके बाद जब इसकी फ्लावरिंग हो भी अभी पीरियट चल रहा है डेलिया का जो हमने बहुत जल्दी जो सीड बो दिये थे सितंबर अक्टुबर में उन पर फ्लावरिंग भी हो रही है लेकिन यह मैंने जो सीड है बहुत कि यह फ्लावरिंग लेट तक चले क्योंकि इस समय काफी फ्लावर वाले प्लांट एले वाल हैं बस निकालते समय आपको यह दिहां रखना है दोस्तों के पहले चागू को चारा तरफ आप ऐसे लगा लिया करें फिर एक गहरा घा और फिर नीचे से आप अपना प्लांट एसे निकाल लीजिए फिर है एक हलका सा होल बनाना है आपको और आपको अपना प्लांट उसमें ऐसे से शेफ्ट कर देना है यह लीजिए जनाब अब मैं इसमें बहुत हलकी हलकी मिट्टी और डाल दूँगा जिससे जो हमारे पौदे हैं या डेलिया का जो प्लांट हैं वो अच्छी तरीके से इसमें खड़े रह सके यह गेने नहीं चाहिए और बहुत हलकी वाट्रिंग आप इनमें कर दीजिए कि जड़ें जो है वो सेट हो जाएं अब हम इसमें हलका हलका यह मैंने पानी दे दिया है यह देखिए हमारा प्लांट गिर रहा है तो आप इसे स पहले को सब्सक्राइब जाहिए और तीसरी वात फिल सलनेट चाहिए तो फिर आपके यहां बहुत अच्छे फ्लावर आना शुरू होंगे तो बिल्कुल जल्दी ही मैं आपकी इसके अपडेट वीडियो डालूँगा जब इस पर फ्लावरिंग आ जाएगी और धन्यवाद इनी सब्दों के साथ अगर कोई क्वारी हो तो प्लेस कमेंट करें और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लेस लाइक और सेयर जरू करें चैनल को सब्सकाइब कोई ना भूलें दोस्तों इसी के साथ धन्यवाद आपका दिन सोबो थैंक यू क्वारी हो तोस्तों करें खिएम कर दोस्तों करें गजया हो तोस्तों करें